नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अजय और आज हम लोग बात करने वाले हैं लूना के बारे में। और लूना के बारे में आज हम लोग बात करेंगे इसके प्रेजेंट के बारे में, जो इस समय इसकी कंडीशन चल रही है, इसके फ्यूचर में क्या इसकी पॉसिबिलिटी है कुछ रिकवर करने की, उसके बारे में हम लोग उसके रास्ते ढूंढेंगे। और बात करेंगे इसके पास्ट में कुछ ऐसे ट्रांजेक्शन लूना ने किए थे जिसकी वजह से आज जो प्रेजेंट है वो कुछ कुछ इंडिकेट हो रहा है। तो इनका पास्ट, प्रेजेंट, फ्यूचर, ये सारी चीज़ों के बारे में आज हम वीडियो में बात करने वाले हैं। तो अभी सबसे पहले शुरुआत करते हैं जो प्रेजेंट इस समय जो हालत चल रही लूना की, क्या चल रही है। अभी लूना के साथ हुआ ये है कि ऑलमोस्ट सभी एक्सचेंज ने इसको delist कर दिया है। कुछ एक आध पेयर बचे हैं जिसमें कि ट्रेडिंग लगभग लगभग ना के बराबर हो रही है। इनकी ब्लॉकचेन की बात किया जाए तो ब्लॉकचेन भी हॉल्ट यानी रोक दी गई है इनके खुद की तरफ से, वो इसलिए कि अब अब अगर कुछ भी ट्रांजेक्शन होगा तो वापस से लूना और ज़्यादा मिंट होगा। और जो इस समय प्राइस चल रहा है कुछ पैसों में चल रहा है, मतलब 0.1 पैसा, मतलब 0.1, मतलब बहुत थोड़ा, शिबा इनु के करीब करीब पहुंच चुका ही है। तो इस समय में अभी उनकी ब्लॉकचेन जो है वो भी रोक दी गई। इनकी ब्लॉकचेन में अगर आप ज़्यादा कुछ डिटेल निकालना चाहें तो वो पॉसिबल नहीं। इनकी खुद की जो ब्लॉकचेन है वो बहुत ज़्यादा प्राइवेसी की तरीके से इन्होंने डिज़ाइन किया, जिसमें कि अगर आपके पास एड्रेस है तो जाके उसमें सिर्फ उसकी डिटेल ले सकते हैं। जैसे इथेरियम की ब्लॉकचेन, जैसे Binance की ब्लॉकचेन, उस पर सबकी ऑल डिटेल दिखती है, कितने होल्डर है, क्या कुछ है। लेकिन यहाँ पर इनकी जो ब्लॉकचेन उन्होंने डिज़ाइन की थोड़ी सिक्योर ज़्यादा डिज़ाइन करी है, जिसकी वजह से बहुत सारी डिटेल नहीं मिल पाती है। तो अभी जो इनका कंडीशन है वो बिल्कुल ज़ीरो की तरफ हो चुका है, हंड्रेड परसेंट ये प्रोजेक्ट डाउन हो चुका है। लेकिन क्या हुआ, पिछले दो एक दिनों में काफ़ी सारे लोगों ने नए नए एंट्री लिया था। जो लोग इसकी चपेट में नहीं आए थे किसी न किसी कारण से, शायद उनकी जानकारी में ना आया हो या उनके पास उस समय उतना ध्यान नहीं गया हो इस टोकन को लेकर, लेकिन जब इसका गिरने लगा और टॉप टेन का फंडामेंटल कॉइन इतना तेज़ी से जब गिर रहा है तो हम सभी की यही ध्यान में आया कि अब गिर रहा है तो रिकवर करेगा, क्योंकि अब तक जो कुछ हुआ है टॉप की कॉइन्स के साथ वो यही हुआ है कि अगर वो गिरते हैं तो रिकवर करते हैं, बहुत तेज़ी से रिकवर करते हैं। लेकिन इसके साथ ये हुआ कि चीज़ें हमेशा हाथ से ही निकलती रहीं। अब हम लोग बात कर लेते हैं क्या इसमें पॉसिबिलिटी है, जो आज की तारीख में जो प्राइस है इसका, क्या इसमें चांसेस है कि वापस से ये रिकवर करेगा। देखिए चांसेस अगर हम इनका आज दिन भर हम यही सर्च कर रहे थे कि इनके फाउंडर में क्या पोटेंशियल है, इनके फाउंडर ने अब तक कौन-कौन से तीर छोड़े हैं ऐसे जो कि मतलब, मतलब कौन सा बड़ा बड़ा काम किया है, तो वो सब देखा और कई सारे इंटरव्यू मेरे सामने आए और उनसे इंटरव्यू में इन्होंने इनका जो बॉडी लैंग्वेज है, इनका जो प्रेजेंस है वो एक, एक छोटे से एक टीनेजर की लग रही है। और ये हमारा मानना हो सकता है, आपका मानना कुछ और हो सकता है, लेकिन जो मुझे दिखा उन सारे इंटरव्यूज़ को देखने के बाद, और उसमें कई सारे जगह इन्होंने ये भी बोला है कि जो हमारा कॉइन है वो तभी डाउन हो सकता है जब पूरी crypto करेंसी कोलैप्स कर जाए।
I, I wonder how many of uh, these companies you think are entering the space just because it's hot and there's a lot of funding versus the ones that will s- still be here, you know, like two to five years later.
Oh, 95% are going to die.
Yeah.
95% are going to die. Yeah.
Uh,
But uh, yeah, there's also entertainment in watching companies die too.
there's entertainment. Oh man, that's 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 so evil. At least you get to learn from it, right?
95% crypto करेंसी बैठ जाएगी आने वाले दो चार पाँच सालों में। 95% जो मार्केट में इस समय सर्कुलेट है, आने वाले दो चार पाँच सालों में सब गायब हो जाएंगे। लेकिन दो चार पाँच सालों की बात नहीं, सिर्फ दस दिन की बात। उस इंटरव्यू देने के दस दिन के बाद ही इनका कॉइन हंड्रेड परसेंट डंप हो गया, जो आज तक की हिस्ट्री में अब तक नहीं हुआ है। लोग हम लोगों से कमेंट में पूछते थे सर क्या हंड्रेड परसेंट हमारा कॉइन ज़ीरो हो जाए, क्रिप्टो करेंसी ज़ीरो हो जाएगी, लेकिन कभी ये नहीं सोचा था इस तरीके का सीन देखने को मिलेगा। तो इन सब के बाद बहुत सारे सबक हम लोगों ने भी लिए हैं, बहुत सारे लेसन आप लोग को भी सिखाने, लेकिन यहाँ से जो मार्केट है थोड़ा सा रिकवर हो तो बहुत सारे जो कॉइन्स हैं उनसे हम लोग आपको स्विच कराने के लिए सजेशन देंगे। बहुत सारे टोकन हैं जो आज की तारीख में बिल्कुल उस जोन के करीब करीब चल रहे हैं, क्योंकि जो टेरा के साथ हुआ है अब हमको और ज़्यादा सिक्योर कदम रखना है कि किस तरीके से हम अपने फ़ंड को सिक्योर करें, क्योंकि एक ये जो घटना हुई है ये बहुत बड़ी है, ये हर मायनों में बड़ी है, क्योंकि जिन लोगों ने लगाया है पैसा उनका तो आज हालत बहुत ज़्यादा बुरी है। लास्ट में हमने भी थोड़ा बहुत पैसा लगाया, लेकिन हम अपना रिकवर करेंगे और आप जो हमारी ऑडियंस है उनका भी रिकवर होगा। ये हमारी ओर से आपको बता दूं, रिकवर होगा। वो कैसे होगा वो आने वाली वीडियोस में हम लोग डिस्कस करेंगे। लूना से नहीं किसी और टोकन से रिकवर होगा। अभी बात कर रहे हैं लूना के रिकवरी का प्लान। तो देखिए अभी जो इनका ट्वीट से जो हम लोग इनके ट्वीट, इनके जो डॉक डॉकवन जो इनके फाउंडर हैं उनकी तरफ से जो ट्वीट आ रहे हैं उसमें जो चीज़ें निकल कर आ रही हैं वो उन्होंने आज से दो दिन पहले ट्वीट दिया था आठ तारीख को, आठ मई को, कि हम कुछ अपडेट कर रहे हैं अपनी ब्लॉकचेन पर और चीज़ें करेंगे, धीरे धीरे इंप्लीमेंट करेंगे। और कल जो ट्वीट आया वो ये आया कि हम अपनी ब्लॉकचेन को रोक रहे हैं। उसके अलावा कोई ऐसा ट्वीट नहीं आया, कोई ऐसा इंटरव्यू अभी तक नहीं आया है जिसमें कि अपना ये प्लान बताएं।
Uh, I would note that there was a report just this morning um, in the Wall Street Journal that a stable coin known as Terra USD um, experienced a run and had declined in value. And um, well, so it, I, I think that simply illustrates that this is a rapidly growing uh, product and um, that there, there are risks to financial stability and we need a framework that's, that's appropriate.
तो यहाँ पर जो यूएस के जो सिक्योरिटी ऑफ ट्रेजरी हैं उनके तक ये बात पहुँच चुकी, उन्होंने इसके बारे में अपना जो कंसर्न है वो रेज़ किया है। और आने वाले समय में इस पर, क्योंकि आज के समय में ये युग है Twitter का, ट्वीट का, तो अब इतनी जल्दी ये बात दबने वाली नहीं है, इस चीज़ का कुछ ना कुछ सोल्यूशन देना पड़ेगा टेरा को। तो वो भी आने वाले समय में देखते हैं और कुछ समय के बाद हो सकता है ऐसा कुछ एग्जैक्ट सोल्यूशन, एग्जैक्ट प्लान हम लोग के सामने मिले। अब बात करते हैं कि यहाँ पर पास्ट में क्या कुछ ऐसा सीन हुआ था जिसकी वजह से मुझे ऐसा लग रहा है, पर्सनली मुझे ऐसा लग रहा है कि ये इंटेंशनली हुआ है। आपको ध्यान होगा कि अक्सर हम लोग जब बिटकॉइन डिप में जा रहा था सभी लोग बिटकॉइन खरीद रहे थे, एल सल्वाडोर खरीद रहे हैं, माइक्रो स्ट्रेटेजी खरीद रहे हैं, बाकी सभी लोग अपना अपना खरीद रहे हैं, हम सब भी लोग खरीद रहे हैं। तो उस समय एक ये भी खबर आती थी कि टेरा अपने ट्रेजरी में बिटकॉइन बढ़ा रहा है, टेरा अपनी ट्रेजरी में बिटकॉइन बढ़ा रहा है। बढ़ाते बढ़ाते तकरीबन उनतीस हज़ार सात सौ, तकरीबन 1.5 बिलियन के बिटकॉइन उन्होंने अपनी ट्रेजरी में बढ़ा लिए थे, जो कि बढ़ाते बढ़ाते 10 मिलियन तक, सॉरी 10 बिलियन तक इन्होंने इनको बढ़ाना था। उसके पीछे नाम ये दे रखा था कि हम यूएसटी जो इनका स्टेबल कॉइन है उसको बैक करने, बैकअप करने के लिए, लेकिन वो बैकअप आज कहाँ है कहीं आता पता नहीं है। शायद हो सकता है इन्होंने बैकअप यूएसटी को ना करने की बजाय अपने बैकअप के लिए वो बिटकॉइन खरीदे और आज जब उनका प्रोजेक्ट इतनी बुरी तरह गिरा है तो मतलब कहीं से कोई अभी तक ऐसी सीन नहीं आया। अब आने वाले 24 घंटे 48 घंटों में हो सकता है कुछ उनकी तरफ से ऐसा कुछ सीन नज़र आए जिसमें कि पता चले कि अब इनके क्या प्लानिंग है, और नहीं तो आ, मतलब कोई ऐसा एक्यूरेट अभी सॉलिड चीज़ नहीं नज़र आ रही है कि टेरा की कोई भी रिकवरी पॉसिबल है। और जो लोग भी इसके होल्डर हैं उनसे हम यही कहना चाहते हैं कि देखिए क्रिप्टो करेंसी और यहाँ पर नुकसान है और फ़ायदा भी है, बस ये है कि हमको उस प्रोजेक्ट में लगे रहना है, मतलब crypto में लगे रहना है। क्रिप्टो करेंसी में बहुत सारे ऐसे ऐसे मौके आते हैं जो हमको एक सेकंड में कहाँ से कहाँ पहुँचा देते हैं, कहाँ से कहाँ, मतलब यहाँ से यहाँ और यहाँ से यहाँ, तो दोनों ही चीज़ें पॉसिबल है। अगर ये चीज़ हम लोग के टेरा हम लोग के सामने ऐसी आई जो कि नुकसान पहुँचाई है, कल को ज़रूर कोई ऐसा प्रोजेक्ट आएगा जो कि हम लोगों को कुछ फ़ायदा पहुँचाएगा। तो इस उम्मीद के साथ crypto के साथ लगे रहना है और जो भी लोग आपके साथ आए उनको गाइड करना है, क्योंकि देखिए एक कॉइन है और इस कॉइन के साथ लेकर कई सारे कॉइन दबाव में भी आए हैं जो मतलब आज की तारीख में काफ़ी ज़्यादा प्रेशर झेल रहे हैं। तो उन सब के बारे में भी आने वाले समय में अवेयर करेंगे कि किन किन कॉइन से आपको अभी स्विच कर जाना चाहिए। वो सब अभी नहीं, अभी नहीं, कुछ समय के बाद जब सारे कॉइन्स लगभग लगभग इस जगह पहुंच जाए, कुछ न्यूट्रल कंडीशन में आ जाए। अभी तो सारे डाउन है, अभी इस समय अगर हम उसके बारे में डिस्कस करेंगे तो और ज़्यादा बुरा हाल हो जाएगा, तो वो भी समय आने पर डिस्कस करेंगे। लेकिन यहाँ पर जो सोल्यूशन निकल कर आ रहा है वो एक ही निकल कर आ रहा है, टेरा अपनी टीम के साथ मिलकर सीजेड यानी जो Binance के फाउंडर हैं ये लोग मिलकर अपना कुछ ऐसा नया प्लानिंग करें तो आसानी से पॉसिबल चीज़ें हैं, मतलब इम्पॉसिबल नहीं है। और अकेले टेरा की पॉसिबिलिटी मुझे ऐसा लग नहीं रहा है, और अगर हो जाती है तो बहुत ज़्यादा अच्छी बात है। ऊपर वाले का मैं शुक्रगुजार हूँ कि हम सभी का भला होगा। हम मतलब काफ़ी सारे लोग इसमें पैसा लगाए हैं, अभी दो तीन दिन पहले लगाए हैं, तो उन सब का भला होगा। तो दोस्तों ये थी वीडियो, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, स्कैमर से बच के रहिए। Thank you so much video देखने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।